अशोक नगर में भारती जनता पार्टी के पूर्व जिला अध्यक्ष नीरज मानोरिया की फेस्बुक आईडी हैक कर उस पर आपत्ती जनक कंटेंट डाले गए जिस व्यक्ती ने आईडी हैक की उसने भारत बिरो दी और पाकिस्तान के समर्थन में कई पोस्ट एक के बाद एक डाली है पूर्व जिला अध्यक्ष ने एस पी आफिस पहुँच कर इसकी शिकायत की जिसके बाद साइवर सेल ने तुरंती उनकी आईडी को रीकावर कर लिया है जानकारी के मताबक नीरज मानोरिया ने बताया कि वो अपने दफ्तर में बैठे थे इसी दोरान उनको किसी मित्र का फोन आया कि उनकी फेस्बुक आईडी पर कुछ आपती जनक समगरी डाली गई है इसके बाद पोस्ट के स्क्रीन शॉट सोशल मीडिया पर धड़ा धड़ वाइरल होने लगे उन्होंने बताया कि आईडी पर जो समगरी डाली जा रही थी वो बहुती आपती जनक थी जो ज़्यादातर पाकिस्तान के समर्थन में और भारत के विरोध में थी उन्होंने एडिशनल एसपी सुनील शिवहरे को इस मामली की शिकायत की थी जहां पुलिस ने इस मामले में तुरंत कारवाही करते हुए आईडी को रिकावर कर लिया साथ ही जिस इस्थान से और जिसकी दौरा ये हरकत की गई है उसका पता लगाने का प्रयास किया जा रहा है जिस ने भी इसको हैक किया था उसके ख़ाब पैदाने करवाई की तो लगवा हादा पौन गंटे पहले अपने बटा था मुझे लगा ता टेलीफोन आ रहे थी कि आपकी है आपने पाकिस्तान इंदावाद और इंडिया मुर्दावाद की कोई आईडी डाली है वो प्रोफाइल डाली है उसको लेकर मैं ततकाल अपने मित्रों को माद्देम से फेस्बूक पर बगएर आप और मैंने साइबर सेल में इसकायद कर दी है कि मेरी आईडी किस से ब्लॉक कर रहा होंगे जो भी मतलब जो पर गिरिया होगी और आपको ये सूचने किस ने दी मतलब सबसे पहले आपको किस ने बदाए एक मित्र का आया कि तुमने अपनी आईडी साइड तुमारी हैंग हो गई है फिर लगाता है टेली फोन आती रहे तो मैं फिर सीदे स अशोक नगर से राहूल कुमार जैन सागाटी बन्यूद हिस आपको सबसाँ झाल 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 झाल